दोस्तों, जब भी आप ड्राइव करते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा रोड के ऊपर आपको एरोज दिखाई देते हैं, जिसकी मदद से हमें ये पता चल जाता है कि हमें अपने डेस्टिनेशन के लिए लेफ्ट होना है, राइट होना है या फिर हमें स्ट्रेट चलना है। तो यहाँ पर आज हम बात करने वाले हैं CorelDRAW के अंदर कि आप किस तरीके से अपने खुद का arrowhead यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं और उसे CorelDRAW में save करके रख सकते हैं। अक्सर जब भी हम कोई भी पैम्पलेट डिज़ाइन करते हैं या फिर कोई भी ऐसा डिज़ाइन क्रिएट करते हैं जिसके अंदर हमें एरोज़ की ज़रूरत पड़ती है, तो कुछ तो एरोज़ CorelDRAW आपको खुद से यहाँ पर देता है, जिसकी मदद से आप यहाँ पर अपने उन arrow का इस्तेमाल करके अपने डिज़ाइन को यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपना खुद का arrowhead यहाँ पर क्रिएट करके CorelDRAW में save करके रखना चाहते हैं और जब भी आपको उसकी ज़रूरत पड़ती है तो आप एक क्लिक से उस arrowhead को किस तरीके से अपने CorelDRAW में इंसर्ट कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको CorelDRAW के ऑब्जेक्ट मेन्यू के एरो हेड्स के बारे में बताने वाले हैं, जिसके अंदर हम आपको बताएंगे कि आप किस तरीके से अपना खुद का arrowhead यहाँ पर क्रिएट करके अपने CorelDRAW में save करके रख सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, ये वीडियो हो सकता है आपके बहुत ही काम आए। दोस्तों, अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग सीखने में इंटरेस्टेड हैं और CorelDRAW सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के आप CorelDRAW के सभी ऑप्शन को यहाँ पर देख सकते हैं। एक एक करके हमने सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर वीडियोस अपलोड की हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के CorelDRAW के सभी ऑप्शन के बारे में यहाँ पर जान सकते हैं। इसके अलावा हमने यहाँ पर काफ़ी सारे लोगो बनाने के डिज़ाइंस भी आपको दे रखे हैं। दोस्तों, इस प्लेलिस्ट के अंदर हमने CorelDRAW को बेसिक लेवल से स्टार्ट किया है कि आप किस तरीके से लोगोज बना सकते हैं और किस तरीके से CorelDRAW के सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, CorelDRAW के अंदर जैसे ही आप ऑब्जेक्ट मेन्यू पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन दिखाई देता है क्रिएट का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है arrowhead का, जो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हाइड है। ये ऑप्शन तब अनहाइड होगा जब हम यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेंगे। सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहूंगा कि आखिर ये arrowhead होता क्या है और उसका किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर हम सबसे पहले एक पेन टूल का इस्तेमाल करके एक लाइन को ड्रॉ कर लेते हैं। जैसे हमने एक पेन टूल के इस्तेमाल से एक लाइन ड्रॉ कर लिया है। जैसे हम यहाँ पर लाइन को ड्रॉ करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने arrowheads के कुछ ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्ट arrowhead और यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड arrowhead के नाम से हमें यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है। जैसे हम इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारे एरोज यहाँ पर मिल जाते हैं, जिसका आप अपने ऑब्जेक्ट के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी ऑप्शन को समझाने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको कई तरीके के एरोहेड्स यहाँ पे मिलते हैं, जिसका इस्तेमाल आप इस ऑब्जेक्ट के स्टार्ट में या फिर एंड में लगा सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर फ्लाइट का इस्तेमाल करते हैं, हमने फ्लाइट का arrowhead यहाँ पर इस्तेमाल किया। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जूम करके आपको दिखा देना चाहूंगा, इस लाइन के स्टार्टिंग में आपको फ्लाइट का सिंबल दिखाई दे जाएगा। सेम इसी तरीके से अगर इसके एंड में अगर आप यहाँ पर arrowhead को लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से भी आपको वही अगर arrowhead चाहिए तो यहाँ से आपको उसे फाइंड करके उस arrowhead को सेलेक्ट करना होगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें वो दिखाई दे रहा है। अगर आप इसके अलावा यहाँ पर कोई और सिंबल का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर इजीली कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इस वाले सिंबल का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो सिंबल हमारे इस लाइन के एंड में हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो आप समझ गए होंगे आखिर arrowhead होता क्या है। दोस्तों अब ये जो arrowhead हमने यहाँ पर इंसर्ट किया है, अगर आप यहाँ पर खुद का अपना एक arrowhead खुद का क्रिएट करना चाहते हैं तो वो आप किस तरीके से क्रिएट करके यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं, इसके बारे में आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस एरो को यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हम यहाँ पर एक रेक्टेंगल को यहाँ से क्रिएट कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर ये रेक्टेंगल क्रिएट कर लिया है। तो जैसे मान लीजिए हम इसे एक एरो में कन्वर्ट करने वाले हैं तो हम यहाँ पर अपने हिसाब से एक एरो यहाँ पर डिजाइन कर रहे हैं। अब मान लीजिए हमने यहाँ पर ये एरो क्रिएट कर लिया है और उसके बाद हम इसमें कलर को फिल कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हम इसमें येलो कलर को फिल करके इसको साइड में यहाँ पर रख लेते हैं। और उसके बाद आपको जाना है यहाँ से ऑब्जेक्ट मेन्यू पर। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्रिएट में एक ऑप्शन दिखाई दे जाता है arrowhead का। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको arrowhead का यहाँ पर नाम दिखाई दे जाएगा, जो कि arrowhead 95 है। अगर आप यहाँ पर इसका नाम चेंज करना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से जो भी नाम देना चाहें वो यहाँ पर दे सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर आप अपने इस एरो का साइज भी डिसाइड कर सकते हैं, उसकी लेंथ और उसकी विड्थ को आप अपने हिसाब से यहाँ से कस्टमाइज कर सकते हैं। हम बाय डिफॉल्ट जो भी साइज यहाँ पर है उसी को रखते हुए यहाँ पर इसे सेव कर रहे हैं। इतना करने के बाद हमारा जो arrowhead है वो यहाँ पर सेव हो चुका है। और अब हम इस एरो का यहाँ पर किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे, यानी किस तरीके से इस एरो को अपनी लाइन के ऊपर इंसर्ट करेंगे, आइए जानते हैं। इसके लिए मान लीजिए हम यहाँ से वापस से पेन टूल पर चले जाते हैं। यहाँ से आप किसी भी टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, तो मुझे पेन टूल ज़्यादा अच्छा लगता है तो इसलिए मैं पेन टूल का इस्तेमाल ज़्यादा करता हूँ। यहाँ पर क्लिक करते हुए हम एक लाइन को यहाँ पर ड्रॉ कर लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ से इसकी आउटलाइन के साइज को थोड़ा सा यहाँ से एक्सटेंड कर लेते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ से इसकी आउटलाइन के साइज को थोड़ा सा मोटा कर लिया है, बिल्कुल इस तरीके से। और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको स्टार्ट arrowhead का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे जाता है। इसके सबसे नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए आप जैसे यहाँ पर आएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो हमने arrowhead यहाँ पर बनाया था arrowhead 95, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो एरो हमें यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं सेम एरो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको मैं इस तरफ यहाँ पर मूव करा के दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो एरो हमने यहाँ पर बनाया था वो एरो हमारी इस लाइन पर यहाँ पर अपने आप फिट हो चुका है। सेम इसी तरीके से अगर आप इसके एंड में यहाँ पर इस सिंबल को ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना होगा एंड arrowhead का। और यहाँ से सबसे नीचे की तरफ आएंगे स्क्रॉल करते हुए, यहाँ पर आप देख सकते हैं एंड arrowhead 95 आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वो सिंबल जो हमने यहाँ पर बनाया था वो इस लाइन के एंड में भी आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर एज अ arrowhead यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं और उसे सेव करके CorelDRAW में रख सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।